हेलो एवरिवन ललीता भाद वाज कीचन में आपका स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूँ होली स्पेशल गुजिया तो मैं गुजिया बनाऊंगी दो तरह से एक बनाऊंगी शुगर सिर्व वाली बिल्कुल बजार जैसी और एक जो सिंपल तरीके से बनती है गुजिया तो चलिए दोनों तरह की गुजिया बनाना स्टार्ट करते हैं लेकिन इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब बनाना को फिट कीचे ताकि मेरे नए वीडियो की नॉटिफिकेशन आप तक पहुंस की रहे त बनाना स्टार्ट करते हैं गुजिया तो यह देखे गुजिया बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए मैदा, तो ये दिखे, मैंने एक बड़ा कटोरी मैदा लिया है, और ये दिखे, हाफ कटोरी लिया है, मैंने सूजी, तो आप सूजी कोई भी ले सकते हैं, बारिक बाली भी ले सकते हैं, रवा भी ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं, एक कटोरी लिया है, मैंने फ्रेश खोया एक कटोरी लिया है मैंने बुरा एक कटोरी लिया है मैंने segregate coconut आप इसकी जागे नारियल को लेकर उसको mixi grinder में भी ग्राइंड कर सकते हैं एक बड़ा चम्मच लिया है मैंने सॉफ एक बड़ा चम्मच लिया है मैंने सर्बूदि का भीष एक बड़ा चमच लिया है मैंने बदाम, एक बड़ा चमच लिया है मैंने किश्मेश, उतना ही लिया है मैंने काजू, और यह लिया है मैंने किश्का, यह देखिए दो बड़े चमच लिया है मैंने दो बड़े टेबल स्पून से लिया है मैंने घी, तो घी की मात्रा हम देख के एक कटोरी मैदे के लिए हम इसमें डालेंगे एक दो कि चार चार चम्मत जो है मैंने इसमें घी पाया है और यह देखें कि के साथ मैं डालूँगी एक चुटी इसमें नमक नमक से इसका टेस्ट बहुत अच्छा है है हैंस होता है तो यह देखें अब हमें अच्छे से इसको घी के साथ मैदे को मसलना है पहले यह देखें मैं इसमें अभी 2-3 चमबर देसी घी और पाऊंगी देखें देसी घी की मातरा आप अपने कोडिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं लेकिन गतना अच्छा इसमें देसी घी होगा उतनी अ अच्छे से घी को मैंने से मसल दिया है और इस टाइम अगर हम इसका इस तरह से लड़ू बनाएंगे यह देखिए यह बन जाएगा दिखरेगा नहीं बिल्कुल भी यह देखिए तो इसका मतलब इसके लिए गी जितना इसको चाहिए था उतना इसमें अब्जॉब कर लिया ह है और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसका हम जैसे पूरी के लिए आटा त्यार करते है कन तो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके अपनी कंट्रोल में रखिएगा पानी को थोड़ा करके हमें इसका दो त्यार करना है पानी डालना है हलका हलका चड़क के अब हम इसको दस से पंद्रे मिंट के लिए सटे बalnya के लिए रग देते हैं है कि दो की अ कि बादान पाजु पेस्ता को हम रोज्री करना नहीं सने हम में था बहुत करना है आध अधे मिनिट के लिए तो ये देखें बस इनको हम निकाल लेते हैं ये तैखे अब हम नारिल को भी इसमें हल्का सा एक सेकंड के लिए इसे हम रोस्ट कर लेते हैं तो ए देखे नारिल भी रोस्ट हो चुका थो अ है चitterी के लिए प्रची के लिए बुझे के बीर इसे भी हम खलका सरोज कर लेते हैं चाहिए तो इसमें डालेंगे हम सूजी और सूजी को भी हम मूल लेते हैं तो यह देखें सूजी भी भून चुकी है तो इसे भी निकाल लेती है तो यह देखें एक चमच घी में और डालूँगी इसमें और अब हम डाल देंगे अपना यह खोया और इसको भी हम भून लेंगे सॉफ्ट होने तक इसे हमें बिल्कुल अच पर भून ना है ताकि यह जले ना तो यह देखें खोया भी हमारा तयार है इसे मैं एक सेकंड दो सेकंड के लिए और भून लेती हूँ उसके बाद हम इसे भी निकाल लेंगे यह देखें इसी सूजी में ही हम इसे भी जाल देनेंगे तो यह दैखें नारियल और जो हमने खर्रूजे के बीज रोस्त है थे उसे भी हम यह दाल देखेंगी है यह देखेंगे किश्मिश को मैंने इस तरह से dries से कटकर लिया है इससे भी हम इसमें डाल देंगे सोफ को भी हम इसी में डाल देंगे ये रखिए जो हमने नट्स को रोस्ट किया था अब इनको हम हल्का हल्का एक कुंडी में डालके इसे हम इसे हम इतरा से पूरवा द्मा के इसे एसे क्षर कर ली ister पर इसे तो ये रखिए मैंने सारे नट्स को तो यह देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है और इसमें अब हम शक्कन थोड़ी देर में डालेंगे क्योंकि अब यह सारा मिटल गरम है यह थंडा हो जाएगा तब डालेंगे तो जब तक यह थंडा हो रहा है तब तक हम क्योंकि हम दो वराइटी के गुजी अपनाने जा रही है एक शुगर सिरफ बाला और एक बिना शुगर सिरफ बाला चलिए उसके लिए हम सबस्क्राइब त्यार कर लेते हैं तो यह देखिए एक बटर में मैंने देड़ कटोरी डाला है पानी और एक कटोरी डालेंगे हम इसमें चीने हमें इसको कुछ निकरना सरफ इसके पानी को हमें इसमें शुगर को इसमें डिजॉल्व होने लेना है बस यह देखे इसमें मैं थोड़ी से टेसर के स्टेंट्स डाल रही है यह उप्शनल है आप डालना चाहें डाल सकते हैं तो चलिए जब तक शुगर सिरफ त्यार हो रहा है तब तक हम इसमें भी अभी थो तो यह देखे हैं हमारा शुगर सिरफ भी बनके तयार है तो आप में गैस बन कर देती हूं तो चलिए हम अपने अब डोव को भी चेक कर लेते हैं एक पर यह देखे कितना अच्छा डोव बनकी सेट हो गया है कि छलिए इसको अब हम पीशिस में तब से कटकर लेते हैं और इस तरह से हम इसकी घ snares कर लेखे हैं आं में तो यह देखे अब राथ को अच्छे से इस तरह से हम इसको बेलेंगे तो यह देखे इसमेन च्छे इसे लिए अब हमें इसे ना तो एक्स्ट्रा ओईल लगाने की जरूट है और ना ही मैदे को डस्ट करने की तो इसको हम पूरी तरह से जितना बड़ा यह बन सकता है इसको इतना हमें बनाना है पूरा बेट ना यह देखिए पूरा ना यह बहुत ज्यादा पतला होना और इसको इसको दबाते हैं इसको कटिंग कर लेंगे यह देखिए और इसका जो एक्स्ट्रा है ना यह आटा इसको हम निकाल लेंगे चलिए इसकी सारी पूरियों की इसी तरह से कटिंग कर लेते हैं पहले यह देखे हैं मैंने सारी पूरियां बनाके तियार कर लिए तो चलिए अब इसकी स्टफिंग करते हैं तो यह देखे, मैं आपको 2-3 तरह की गुजय अबनाना सिखाऊंगी यह देखे, एक पूड़ी है मैंने इस पे और अराम से हम बिल्कुल थोड़ा सा इस तरह से मेटीरियल रखेंगे और इसकी साइड में हम लगाएंगे इसकी आजिस पे हलका हलका पानी और एक साइड उठाते हुए अराम से हमें इसे इस तरह से दबा देना है यह देखे, और एक लोग हम इस तरह से दबा देंगे इसकी दूसरी साइड से भी हम इसको हलका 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 हाथ से इस तरह से दबाते हुए बना देखे और अब मैं दूसरी तरह से गुज्या सिखा रही हूँ आपको जो हम हाथ से ही बनाएंगे इसकी वही सेम एजिस पर लगाएंगे हलका हलका पानी और इसकी साइड को इस तरह से अराम से इस तरह से दबाते हुए और एक side से हमें एक corner लेना है इसको इस तरह से दबाना है और फिर next fold करते हुए इसे इस तरह से दबाते जाना है इस तरह से इसकी edges को दबाना है और इस तरह से fold करते जाना है इस तरह से इस तरह से और लास्ट वली अज को इस तरह से तबा दें, तो ये देखे, ये भी बन के तयार है गुजिया, और तीसरी तरह की गुजिया है, वह मैं दिखाती हूं आपको, तो ये देखे, ये है गुजिया अपनाने वाली थाचा, तो हम इसकी मसद से भी गुजिया बनाएंगे, तो इ इस तरह से टेड़ा करते हुए, इसमें डालेंगे हम स्टाफिंग, ये देखे, हमें इसकी स्टाफिंग बहुत ज्यादा नहीं करनी है, तो ये देखे, इसकी एजिस पे भी हमें इस तरह से पानी लगाना है, और इस तरह से हलके हलके हाथों से दबाते हुए, इसे हमें इ इस तरह से यह देखें, तो आपको जैसे भी पसंद है आप उस तरह से गुजिया बना सकते हैं, तो चलिए हम बाकी की गुजिया भी त्यार कर लेते हैं, तो यह देखें मैंने सारे गुजिया बना के त्यार कर लिया है, तो चलिए इसमें से देखिए जो मैंने हाथ से इसे और जो हमारे इसका आच है वो बिल्कुल low to medium होना चाहिए तो यह देखें अराम से हम एक एक करके सारे गुजिया इसमें डाल देंगे यह देखें और जैसे ही यह फ्राई हो जाएगी ना अपना फ्लोट होके ऊपर आजाएगी हमें इसे छेड़ना नहीं है विल्कुल low to medium flame पे इसे हमें फ्राई होने देना है यह देखें सारे गुजिया फ्लोट होके उपर आचुकी है तो इसे हमें इसी तरह से बिल्कुल low अगर इसे हमें crispy बनाना है तो इसे low flame पे ही हमें सेखना है इसमें थोड़ा टाइम लगेगा तो इसे अराम से थोड़ा सा और पकने देते हैं फिर इसे हम पल्टेंगे तो यह देखिए अब हम इनको एक एक करके इस तरह से पल्टेंगे तो यह देखिए हमारी सारे यह वली गुजिया प्राई हो चुके तो इसको अब हम एक एक करके निकाल लेते हैं तो यह देखिए अब हम गरम गुजिया को इस सिरप में रीप कर देंगे गुजिया और शिरप में से एक चीज को भी गरम होनी चाहिए तो हमारी गुजिया गरम है तो इसको हम दो मिनट के लिए इसी में डीप रहने देते हैं तो चलिए बाकी की गुजिया भी हम फ्राई कर लेते हैं तो यह देखिए यह वाला राउंड भी त्यार है गुजिया का तो चलिए इसे भी हम निकाल लेते हैं तो यह देखिए फ्रेंट्स हमारी शुकर सिरप वाली गुजिया भी बन के तयार है इसे मैंने रोड़े से नकार्स और सिलवर पेपर के साथ मैंने चांदी के वर्फ के साथ इसे डेकोरेट किया है और यह देखिए दूस्री वाली गुजिया भी बन arrive कि तयार है तो यह देखे मैं आपको तोड़ के दिखाती हूं कि यह कितनी क्रंची बनी है यह देखें अधिके स्टॉफिंग भी कितनी अच्छी है और बिल्कुल यह क्रंची बनके तयार हुई है तो चलिए इसके साथ साथ अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है तो प्लीज चै में गुजया बनाईए और अपना फीडबेक में साथ शेयर कीजिए तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई